अले नाम है उठाए उठाए के बता नहीं का नाम बोले पर्रा है यूटूब फैमली वेलकम बैक टुमाइन यू लोग तो अभी साम के चार बज़रे हैं और मैं अभी स्टार्ट कर रहा हम लोग क्योंकि आज मैं हडबडी में आया और काम आम काफी था तो इस्टार्ट नही था मैडिकल तो अभी हम लोग जा रहे हैं motivate यहांका मार्केट है तो मेरे साथ जा रहे हैं हमारे मनोज भाहिया है एक गोला बुड़ा के हो तो सीधा आज आपको इसी बहाने मेरे को सबजी भी लेना था तो सोच रहा हूँ आपको यहां का मार्केट भी दिखा दूँगा तो चलिए हमारा विलेज जो गाओं का मार्केट है वो कैसा रहता है उसको आज आप देख लिए बाकि जो हमारे आस पास और गाओं वाले होंगे सहर से होंगे जो गाओं के बारे में जो जानना चाहते हैं कैसे क्या रहता है उलो के लिए यह ब्लोग है आज तो जल्दी जल्दी से चलते हैं और आपको दिखाते हैं अभी का मौसम देखिए हमारे साइड बारिस हो रहा है थोड़ा थोड़ा आ रहा है पत जड़ सब्सक्राइब किसी को कोई नुकसान नहीं होगा चलिए एक ठोब प्लस पॉइंट हो गया लोगों के लिए अब हम लोग पहुंशने वाले है वो मार्केट और यहां जो ऐसे कि मैं एक बार पहले भी आपको दिखा चुका हूँ कि जैसे मैं बाहर रोड में हूँ अभी हम लोग वो वाले रोड में आने वाले थे लेकिन वो ब्लॉक है सैथ रोड बन रहा है उसमें तो यहां पर एक ज शलुके आपको दिखाएंगे गुता साव्शाम का माहौल है तो ज्याधा ड़िंग कितना वजे तक आते हैं नहीं पांच बज़े जसे हम 서 तो है किलकिला में लेकिन मैं यहां मान के चलिए 5-10 मिनट ऐसे टाइप काया हूं क्योंकि दुकान दारी है अपना अगर ज़्यादा लेट में आऊंगा तो फिर दुकान में कस्टमर आएंगे तो फिलाल यहीं जगा देखके कहीं पर हम लोग खड़ा करेंगे गाड़ी को औ अगर मैं आपको आज मार्केट घुमाउगाँ भी तो लग रहा है जड़ा लगा नहीं तो फिलाल यहीं पर पार्क करते हैं घाड़ी चलिए यहां पे पार्क कर दिए हैं यहां का अपना गाड़ी और यहां फोड़ा सा आगे अमारा मंदीर हैप किल्किले-स्वर्ध है त तो फिलाल अब हम आपको दिखाते हैं का मार्केट ना भी यहां तो पूरा लाइन से लगता होगा ना ऐसे दुकान फार दुकान अब दोनों साइड लगता है और गाइस जैसे मेले के सीजन में यही यहीं मतलब इसी दिर केमपस में ही लगता है सारा चीज जूला उला जितना भी रहता है तो मैं आपको दिखाया तो चलिए अब मार्केट घुमते हैं ठोड़ा किसे का बाहरी मनला कतिक में देखास गाइस इनको आप पहचान रहे होंगे जो लोग मेरे को रेगुलर देख रहे हैं यह हमारे घर में एक बार काल ले कह रहे हैं तो इनका यहां पर यह भी आते हैं अपना अलोला के हैं मतलब यहीं आज कितकत दूरिया होई लिए केस और डिलिवरी भी है यह घर जाके भी अपना सेवा देते हैं तो आपको यह सब जो चाहिए का का कथे नेला सूपा है और नाम है उठाए-ठाए के बताने हैं अभी धान के सीजन के लिए आपको जो जो जोरत है सब मिल जाएगा काईस यहां पर तो फिलाल तुम्हर ना अगर आपको चाहिए तो मेरे से संपर की जाएगा क्योंकि हमारा कॉंटेक्ट है इनसे हमारा जो साधी बिवाह में जीतना भी हम लोगो जोरत रहता है सब और मार देते हैं तो घर पहुत सिवा देते हैं और बाकी आपको दिखाते हैं इधर का और नजारा अधा गया क्या यूज क्या है बताइए आज गुलेल बोलते हैं जादा यूज करते हैं मैं भी बहुत इसको यूज करता था मतलब हम लोग जहां मिलता था वहां जाते तो घर में तो हमारे पापा लोग बहुत गुशाते थे कि यह सब नहीं खेलना चाहिए क्योंकि देखे बच्चों के लिए यूह होता है ले चले आगे बढ़ते हैं और दीखें यहां पर टामाटर वगइरा जैसे कि हमने कहा था कि guitar के लिए जाना जाता है तो यहां मतलब किनारसन का जीतना भी आपको समान चाहिए वो सारा यहां पर मतलब ऐसा है कि थोड़ा मोड़ा कम करके निगा रेट करका टिक फरक रहल कि क्यों इस रेट में मिले बाकी जैसे कोई मतलब मार्केट आ रहा है उस बहाने साथ मिले जाता है अपना राशन पानी जो है और इधर दिखाते है हैं आपको भींडी वगिरा भी मार्केट में आ चुका है कतिक रुपे किलोगा 30 में मिल रहा है आप लोग के साइट कितना में मिल रहा है कमेंट में जरूर बताइएगा अच्छा देखिए यहां पे टमाटा कितना में दे रहा है लिए मात्र 10 दस्त स्थ € 10 में धी हो जाएगा देखिए गाई दस फिर वह जाता है साम में और यहां देखिए लका कष्थ हैंगा तो गई इसको हंडी बोले चैठहा एह देई इसको पूछा को यह वाला डोकसा तो गाइस देख सकते हैं सभी प्रकार के जैसे जैसे आपको ज़रत है उस हिजाब से यहां पर सब चीज उपलब्द है मार्केट में हमारा और एक चीज में यहां पर देखा इसको गुल्लक बोला जाता है हमारे गांव देहात में इसको हमारे कास्ट में चलिए ठीक है अम लोग के टाइम में पांच रुपए दस रुपए ऐसे उस समय तो साइज भी थोड़ा बढ़ा था अभी तो महंगाई बढ़ गया उसी जाब से रेट भी बढ़ गया तो फिलाल इधर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाईया कौन है इसका मालीक दीजे दो किलो दे दीजे फिलाल हम करेला लेने आत है और यहां पर तो जैसे कि मैंने कहा कि मार्केट अभी के सीजन में जो जो आपको चाहिए वो सारा उपलब्द है यहां पर गाइस यहां देखिए आपको जो भी चड़ा उड़ा चाहिए सब चीज मिलता है मार्केट म होएं तो मतलब असा मतलब सउस्ता से सश्ता मिलेगा से रख हैं आंकल मुझा से रख सोता से तो गाहों दिहाद में तो जाना रहे हैं सौ 500-100-200 ऐसे चलता है तो उसी साब से मार्केत में रखते हैं लोग ईधर देख सकते हैं बोर आज हर चीज मिलता है उत्याद आपको देखने के मिलेंगी यहां चारों तरफ से अभी वहां लग रहा है छोटा-छोटा जो बनाया गया है उसमें सब में लगता है तो अभी कुछ कुछ लोग आये और कुछ लोग नहीं आया है तो यह तो भी तुरंड का काम है कोई किसी का फोर-विलर भी रहता है और व एससी पैल भी आ गोई अपने सीर में घ्यालानी हो देख सकते हैं चारों पर्भी काट घ९ा है दो थी हमोग अपना करेला ले लिया है क्योंकि सब मिलता है तो आपको खाना पीना से लेकर सब्जी भाजी सब चीज मिलेगा और यहां आपको चपल से लेकर फल फूल सब चीज मिलेंगे अभी तो लीची का सीजन है लीची कैसे दे रहे हैं चचा सव रुपए किलो है ठीक ठीक और यहां देखिए प्लास्टिक के आइटम भी आपको मिलेंगे और चचा नमस्कार जे हो जे महाकाल और यहां कुछ-कुछ मिक्चर उक्चर बटर बटर जो भी लेना किलाल हम यहां पर खाने आया है हमारे जो किलकिला के फेमस बुपचुप वाले हैं राम राम जय महाकाल नमस्कार भीया चला खिलावा हमर तगड़ा वाला चाट बना दे ठीक है चाट लेट है तू ऐसे कर चल गुपचुप खिला दे ज्यादा तीखा नहीं रहेगा न हमा इसको अब तो ज्यादा ज्यादा दो तिन गहंडा में पूरा खाता बना भीया इतना जबर जस्त है और हमारे गोला बुड़ा एरिया के भी हमारे भाईया खाने देख सकते हैं तो फिलाल हम लिखाता है बमने गुपचुप खा लिया अब निकलते हैं यहां पर हमारे कुल तो देखिए अभी किसान लोग को जड़त पड़ेगा क्योंकि बारी से होने इस्टार्ट हो गई है तो खेती किसानी के लिए गेकर सारा चीज आपको मिलेगा तो फिल्हाल तो हम लोग कुल्फी खाते हैं उसके बाद निकलेंगे बन गया चलिए हमारा कुलफी भी आ चुका है और मनोज भहिया के साथ खाते खाते इंज्वय करके जाएंगे चलिए भहिया क्या है बेचने के लिए लाएंगे थोक में दे रहें सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब। कैसे किलो दे रहे हैं कुछ नहीं लगाएंगे पहला ग्रहा फूमें कम किजिए हो जाएगा चलिए ठीक तो काम में आप जैसे थोड़ा मुड़ा मोल भावी कर सकते हैं इस चीज में अगर गुंजाइस रहता है तो उसमें कर देते हैं किसान लोग और ना रहे उसमें भी करत हैं टीज़ओं कर दला धा सबैंठ हैं तो नहीं है पदा चला कहा रहा है खा रहा है स下去 लोग करते थे गाई मिया लेकिन अभी दादा जी तो बीवार और हमारे पापा जी को पूर सतानी मिलता वैं इधर मेडीकल वैश्ए मैं तो क्या करता कि बाकी हमारे दादा जी कर थे अभी बीपी सुगर वाले पेसेंट हो गए वो तो भी अब कर नहीं पाते बाकी खेती को हमारे दादा और दादी ही सभालते हैं अभी तक हमारे उपर नहीं आया है तो उमीद है उनका उमर बहुत लंबा हो रहा हमेशा करते रहें वो आप लोगा खेती कुन करता है वीज़ा अमरी रहते हैं तो किसान रहे हम इतना दिन जुताही करते हैं। यहां धुद्रत है किसान लोगो संबहते हैं। हमारे एतना दिन जूताई करना है उस इसाप से दे रहता है तो तो दिन, तीन दिन, चार दिन तो सात, आठ, दस, बारा, हाइस्ट सब के हहां कितना आये थे पहले मतलब कितना 15-15 फीज थे बोल रहे हैं तो पंद्रा नांगर एक खेत में घूसना और लाइन से जाते हैं जू बागी पहले होता था जब ट्रेक्टर वगेरा का सुविधा नहीं रहता है वहां होता है बड़े-बड़े खेतों में निकल गया है और अभी बारिस थोड़ा हुआ इसलिए मैं आ गया और अभी बारिस नहीं होए रहता तो अभी भी आदमी लोग का आना जाना लगे रहता तो मैं बारिस हो रहा था फोर वीलर में आया था तो मैं सुझा कि बारिस हुआ है तो फोर वीलर में निकल जाता हूँ और इसी बहाने कोई आएगा भी ने थी और बीदमार तूभी बीड़े आपने मेड़िकल यहा कने बदिख किया पटली आपको ले के जल दिया में न cann Sketch ठीक है हम अपना दुकान दारी करते हैं और यहां पर हमारे देवक भीया कैसे बाहर खड़े हैं मतलब यह हो सकता है लाइट गोले अब इतना गर्मी में हम लोग कैसे रहेंगे और एक तो बारीज भी हो गया पूरा उम्मस अभी और अभी समय को पसीना आ रहा है तो संपर कि बिजली ओफिस में संपर किया है तो बाहर निकाल दें पूरा कांटरोंटर की आपका बढ़ियां है धांक दिये चलेंगे इनका है अभी तो कारट छपा अभी भी चल रहा है इनका गाइस अभी रात के नौ बजने वाले हैं तो मैं सीधे अभी घर जा रहा हूं तो जल्द का नया बड़ाम है एक उबालने बोलेंगे क्योंकि नया बड़ाम को भी नहीं हो गया ममी ऐ कारेला बोले थे और एदिन नया बड़ाम भी लाया हूं तो इसको तो फिलाल बढ़ दीजेश को खाएं घी ना फ技 ठीग है की दिखिया तुमये तो चेक चेक Initially भीisesti अच्छा यहां है तू कैसे मस्त घूम रहे तू बाहर साइड नहीं जाएगा घूमने मेरे साथ जाएगा रूजा तेरा चेन लेके आ रहा हूं चलो दोड़ेंगे आजाओ पकड़ पकड़ चाज ले हाँ चल दाओ अब भी मुंबई और लखनव का मेज दे रहा है तो मुंबई वाले 183 रन का टार्गेट दिये हैं लखनव को तो फिलाल मेज का अनंद उठाते हैं और काफी राज भी हो गया तो इस ब्लोग को यहीं तक रखते हैं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीड कैसी लगी आप हमें कमेंड में जरू बताएगा मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में